National Mindset की तरफ से आप सभी को कार्तिक पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं हूं आनंद त्रिपाठी। कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु ने पहला अवतार लिया था। इस दिन गंगा स्नान का विशेष महत्व है। गंगा स्नान करने से व्यक्ति के सभी पाप धुल जाते हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन सूर्योदय होने से पहले स्नान करके भगवान विष्णु की पूजा कर लेनी चाहिए। इस दिन व्रत रखने से विशेष फल मिलता है, साथ ही ब्राह्मणों को दान भी करना चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान शिव ने त्रिपुर राक्षस का वध किया था। असल में त्रिपुर ने एक लाख वर्ष तक तीर्थराज प्रयाग में भारी तपस्या की। अप्सराओं के जाल में भी त्रिपुर नहीं फंसा।ब्रह्मा जी ने वरदान मांगने को कहा। उसने मनुष्य और देवता के हाथों न मारे जाने का वरदान प्राप्त किया। शिवजी ने ब्रह्मा जी और विष्णु जी की सहायता से त्रिपुर का वध किया। कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली भी कहा जाता है। वाराणसी में तो आज के दिन बड़ा ही मनोहारी दृश्य होता है। गंगा नदी के किनारे पूरे घाटों को दियों से सजाया जाता है। चित्रकूट में स्थित कामदगिरी पर्वत पर भी इस दिन दीप ही दीप दिखते हैं। कार्तिक पूर्णिमा तुलसी विवाहोत्सव के पूरा होने की तिथि है। ब्रह्मा जी का पुष्कर में आज के दिन ही अवतरण हुआ था। दोबारा जन्म न लेने की इच्छा हो तो आज की शाम कीटाह पतंगा मशकाश्च वृक्षे जले स्थले ये विचरन्ति जीवाः दृष्ट्वा प्रदीपम न ही जन्म भागिनस्ते मुक्त रूपा ही भवन्ति तत्र मंत्र से दीपदान करना चाहिए। इस वक्त के लिए इतना ही। बेहतर सूचना और समझ के लिए बने रहें National Mindset के साथ।